सभी को नमस्ते दोस्तों मैं हूँ नीलम और मेरी किचन साला में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम ये फ्रूट कस्टड ट्राइफल बनाएंगे फाने में बहुत ही स्वाधिश्ट लगता है और बच्चे होया बड़े सब को पसंद आता है और इसे बनाना तो बहुत फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं कि इसके लिए सबसे पहले हम कश्टड बनाएंगे और कस्टड बनाने के लिए मैंने हाँ दूल दूद लिया है यहां मैंने 10 चमत यह इंच्टड पा有डर लिया हैघ यह वाला लिया है वनिला फ्लेवर का और यह 100 ग्राम का पैकेट है पूरा पैकेट ही मैंने लिया है यहाँ कस्टड पाउडर को हम घोल लेते हैं सबसे पहले हम इसमें आदा कप दूद डालेंगे और घोल लेंगे दूद ठंडा ही होना चाहिए गरम दूद में हमने बिल्कुल नहीं गोलना है अगर गरम दूद में गोलेंगे तो इसमें लम्स आ जाएंगे दूद की जगए हम इसे पानी में भी गोल सकते हैं अच्छे से इसे गोल लेना यह जमता बहुत जल्दी है और यह देखें दोस्तों इसको मैंने अच्छे से गोल दिया है दूद में भी उबाला गया है एक बार चला लेते हैं और फ्लेम को लो कर लेंगे ताकि दूद हमारा निकले ना और आब इसमें जो कस्टड पाउडर हमने गोल के रखा है वो इसमें हम डालेंगे इसको डालने से पहले गोल लिना है क्योंकि कस्टड पाउडर नीचे बैठ जाता है अच्छे से गोल लें इसको और इसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे थोड़ा डालेंगे और मिक्स कर देंगे फिर से थोड़ा डालेंगे और मिक्स कर देंगे एक दम हमने सारा न पकाएंगे, बीच में छोड़ना नहीं है, अगर छोड़ दिया, तो सारा काम खराब हो जाएगा, और ये देखिए, मैंने सारा मिक्चर इसमें डाल दिया है, इसको हम अभी गाड़ा होने तक पकाएंगे, दो-तिन मिनिट इसी तरह लगातार चलाते रहेंगे, और फ्लेम को या मैंने एक मिडियम साइज की कटोरी चीनी के लिए है, ये इसमें डाल देते हैं, इसमें आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, टेस्ट के अकोडिंग, और इसको मिक्स करके इसी तरह लगातार चला लेंगे, दो-तिन मिनिट में ये बन जाता, ज़्यादा टाइम नहीं लगता उबलने के बाद, ये देखिए, कस्टड हमारा गाडा होना शुरू हो गया है, बस एक मिनट और चला लेते हैं, बहुत ज़्यादा गाडा भी हम इसे नहीं करेंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा ये गाडा हो जाता है, कस्टड हमारा बनके तयार है, ये इसको ओफ कर देते हैं, और इसे एक मिनट और चलाएंगे, क्योंकि अभी पतिला बहुत गरम है, और इसे अभी छोड़ देंगे तो ये नीचे लग जाएगा, इसलिए थुड़ा एक दो मिनट और चला दे, बंद करने के बाद भी, इसको मैंने एक मिनट और चला दिया है, अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, अब हम लेंगे एक बॉल्ट और उसमें डालेंगे फ्रूट, बनाना डाला है, एपल, मैंगो, और ये अनार के दाने, पोमी ग्रेनेट शीर्स, फ्रूट आप अपने मन पसंद ले इसमें तर्बूज, खर्बूजा, पानी वाले फ्रूट नहीं डालने हैं, इसमें हम एक चमच पीशी फ्रीजी नहीं डाल देंगे, और मिक्स करके, इसको दसमेंट के लिए फ्रीज में रख देते हैं, ताकि ये फ्रूट भी हमारे ठंडे हो जाए, और कस्टड भी मैंने इसमें रस भी रख सकते हैं, या फिर केक भी रख सकते हैं, या फिर आपका ना मन करें तो कुछ ना रखें, as you like, ब्रेड के उपर डाल देते हैं, ये चेरी, चेरी का टेस्ट भी बड़ा अच्छा लगता है इसमें, और इसके उपर कस्टड की लेर लगा देंगे, ठंडा फ्रूट की लेर के उपर दोबारा से कस्टड की लेर लगाएंगे, ये फ्रूट कस्टड ट्राइफल बहुत स्वादिस्ट लगता है, रेसिपी को ट्राइ करके जरूर देखना, खाने में मज़ा आ जाएगा, ये ठंडा कस्टड हमने डाल दिया है, उपर से थोड़ी गा कि मैं बहुत ही इजी बिना किसी जंजट वाली टेस्टी और हेल्धी रेसिपी आपके लिए ले के आऊ, ऐसी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और उसके साथ में जो बेल वाल आइकन है, घंटी का निसान उसे भी दबा दीजिए, ताकि